आप सभी का स्वागत है Shantikunj online classes में। बच्चों, आज हम नया चैप्टर प्रकाश, छायाएँ एवं परावर्तन, चैप्टर पंद्रह, लाइट, शैडोज एंड रिफ्लेक्शन की रिवीजन स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए पढ़ते हैं। जब हम किसी अंधेरी कोठरी में घुसते हैं तो वहाँ कोई वस्तु उपस्थित तो रहती है, किंतु हमें दिखाई नहीं देती है। हालाँकि यदि हम बल्ब के स्विच को दबाते हैं तो कोठरी की सभी वस्तुओं को हम आसानी से देख सकते हैं। बल्ब या ट्यूबलाइट एक अदृश्य ऊर्जा उत्सर्जित करता है, जिसे प्रकाश कहते हैं। जब कोई, जब यह ऊर्जा वस्तु पर पड़ती है तो उसके सतह से टकराकर वापस लौटती है। पुनः जब यह ऊर्जा हमारी आँखों में प्रवेश करती है तो आँख इस अनुभूति का संदेश मस्तिष्क को भेजती है। अंततः मस्तिष्क उस वस्तु को देखने की सूचना प्राप्त करता है, या यूँ कहें कि मस्तिष्क वास्तविक रूप में देखता है। आँखें वस्तुओं को देखने का सिर्फ़ एक माध्यम है। बच्चों, इस पैराग्राफ में ये बताया गया है कि जब आप कभी एक ऐसे रूम में जाएँ जहाँ पे लाइट ना जल रही हो तो क्या होता है, आपको हर जगह अंधेरा दिखेगा, है ना। जैसे ही आप उस रूम में जाके आप स्विच ऑन करेंगे, आप जो हैं उस रूम में रखी हुई हर चीज को देखने में समर्थ हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो प्रकाश है, जो लाइट के माध्यम यानी ट्यूब लाइट या बल्ब के माध्यम से जो प्रकाश निकला है, वो उस कमरे में रखी वस्तुओं से टकराने के बाद हमारी आँखों तक आता है। और दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि हमारी आँखें एक माध्यम है जिसके थ्रू हम चीजों को, वस्तुओं को देख सकते हैं। हम कह सकते हैं कि प्रकाश अदृश्य होता है, किंतु जब यह वस्तु पर पड़ता है तो हमें वे वस्तुएँ दृष्टिगोचर होती हैं। ठीक है, प्रकाश कैसा है? अदृश्य होता है, इनविजिबल, पर जब ये किसी भी ऑब्जेक्ट पे पड़े तो वो हमें नजर आने लगती है। अतः संक्षिप्त में यह कहा जा सकता है कि प्रकाश एक अदृश्य ऊर्जा है जिसके कारण हमें देखने की अनुभूति होती है। जब किसी वस्तु पर प्रकाश पड़ता है तो उसकी सतह से टकराकर ये सभी दिशाओं में फैल जाता है। यह घटना प्रकाश का प्रकिरण, स्कैटरिंग ऑफ लाइट कहलाती है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट, प्रकाश का प्रकिरण। इसमें क्या होगा बच्चों, किसी भी वस्तु पे जब लाइट पड़ती है तो वो सभी दिशाओं में एक सतह पे टकराकर सभी दिशाओं में फैल जाती है। इसको हम स्कैटरिंग कहते हैं। प्रकाश का वेग यानी स्पीड ऑफ लाइट। प्रकाश अति उच्च वेग से गति करता है, यानी कि जो लाइट है बहुत तेज स्पीड में ट्रेवल करती है, अर्थात इसका वेग three into ten to power eight minute per second है। यानी कि जो लाइट है उसकी स्पीड कितनी होती है? Three into ten to power eight minute per second. इसका अर्थ है कि प्रकाश का वेग थ्री हंड्रेड thousand million minute per second या three hundred thousand kilometre per second है। ठीक है बच्चों, प्रकाश का स्रोत, sources of energy light, sources of light. सबसे बड़ा जो सोर्स है लाइट का आप जानते हैं सूर्य होता है, है ना। चलिए इसके बारे में जानते हैं। कोई वस्तु जो प्रकाश उत्सर्जित करती है प्रकाश का स्रोत कहलाती है और प्राकृतिक स्रोत में सूरज आता है। ठीक है, प्रकाश के स्रोतों को दो वर्गों में रखा जाता है और ये दो वर्ग होते हैं, पहला है प्राकृतिक और दूसरा है मानव निर्मित। प्राकृतिक या फिर नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट जानते हैं प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत क्या-क्या होते हैं। इसमें फर्स्ट पॉइंट है, हमारे लिए प्रकाश का सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक स्रोत सूर्य है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि सूर्य हमारा प्राकृतिक स्रोत है, नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट है। सेकंड देखते हैं, तारे भी दूरस्थ सूर्य हैं जो हमारे सौर मंडल से काफी दूर हैं। वे हमारे लिए प्रकाश का बहुत तुच्छ या कमजोर स्रोत है। बच्चों, जब आप रात में आकाश में देखते हैं, कई सारे तारे देखते हैं, क्या आप जानते हैं वो भी बहुत दूर पे स्थित सूर्य ही है, लेकिन इनका जो प्रकाश होता है हमारे लिए बहुत कम आता है या बहुत ही कमजोर स्रोत होता है ये प्रकाश का। ठीक है, थर्ड है कुछ कीट, कीट यानी कीड़े, जैसे जुगनू तथा दीप कीट अंधेरे में प्रकाश छोड़ता है। कुछ विशेष प्रकार की मछलियां भी प्रकाश उत्पन्न करती हैं। तो ये सभी हमारे प्राकृतिक स्रोत हैं प्रकाश के। अब जानते हैं प्रकाश के कृत्रिम स्रोत यानी आर्टिफिशियल सोर्स क्या है जिसे मानव ने निर्मित किया है। पहला देखिए इसमें मोमबत्ती, तेल, लैंप, दीपक आदि प्रकाश के मानव निर्मित स्रोत हैं। ये सब आप जानते हैं। मोमबत्ती हम सभी के घर में आ, होती है, लैंप भी होता है, दीपक, दिया भी हम जलाते हैं, है ना। ट्यूबलाइट्स हैं, लाइट वगैरह हैं, ये सभी क्या हैं, man made sources of light. Second देखिए, रात्रि में प्रकाश के प्रमुख स्रोत हैं विद्युत बल्ब या फ्लोरोसेंट ट्यूब। इन सब का हम यूज कब करते हैं, जब अंधेरा हो जाता है। अब जानते हैं दीप्त एवं अदीप्त वस्तुओं के बारे में, जिन्हें हम luminous and non luminous objects भी कहते हैं। जिन वस्तुओं को हम देख सकते हैं उन्हें दो वर्गों में बांटा जाता है। पहला है दीप्त या प्रदीप्त वस्तु, जिसे हम ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। जो वस्तुएं स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती हैं उन्हें दीप्त या प्रदीप्त वस्तु कहते हैं, जैसे सूर्य, तारे, जुगनू, दीप कीट, कुछ मछलियां आत्मदीप्त होती हैं। यानी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स वो होती हैं जो खुद से प्रकाश या फिर लाइट को प्रोड्यूस करती हैं। इनमें आ जाता है सन, स्टार्स, जुगनू, दीप कीट, कुछ मछलियां। सेकंड है इसमें अदीप्त या अप्रदीप्त वस्तु, जिसे हम नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। जो वस्तुएँ स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती हैं, उन्हें अदीप्त या प्रदीप्त वस्तु कहते हैं। वे अपने सतह पर पड़ने वाले प्रकाश को लौटा देती हैं, जिससे वे हमें दिखाई पड़ती हैं। उदाहरण के लिए चंद्रमा, मेज, कुर्सी, किताब आदि अप्रदीप्त वस्तुएँ हैं। बच्चों, चंद्रमा के बारे में आप सभी जानते हैं, चंद्रमा जो है हमारा नेचुरल सैटेलाइट है। पर क्या आप ये जानते हैं कि चंद्रमा जो है उसके पास अपनी खुद की लाइट नहीं होती है, तो उसे लाइट कहाँ से मिलती है? अच्छा, हमारे चंद्रमा को रोशनी जो है, प्रकाश जो है, सूर्य से मिलता है। ठीक है, अब कभी कोई भी आपसे पूछे तो आप बता सकते हैं कि चंद्रमा जो है एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, यानी कि उसमें खुद का प्रकाश नहीं होता है और ये प्रकाश सूर्य से प्राप्त होता है। बच्चों, आज के लिए बस इतना ही करते हैं। इसे आप पढ़िएगा, समझिएगा। साथ में आप सभी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।